हरियोम गाईज ये पिछले वाले ब्लोग का आगे का ब्लोग है तो आपने पिछले ब्लोग में देखा था कि हम राची घुमने आये थे और बकरी बजार वाले ब्लोग में हमारा ब्लोग खतम हो गया था तो चलिए इससे आगे का ब्लोग आप लोगों को दिखाते हैं तो अ दोस्तों देखिए यहां का पंडाल पर पूरा गोल से सीड़ी बनाया हुआ है इसी से हम लोगों को चल कर जाना है अंदर और पूरा अंदर पर मस मस सीन बनाया हुआ है तो चली आप लोगों को अंदर से दिखाते हैं दोस्तों देखें यहां पर महाभारत का स्थीन बनाया हुआ है दोस्तों भी हम पंडाल के अंदर गुज गए और देखें अंदर भी कितना से भीड़ है और यहां पर भी देखें कितना मस सजाया हुआ है तो चलिए अब मैं आप लोगों को यहां का मूर्थी दिखाता हूँ और दोस्तों बकरी बजार के बाहर बहुत ही बड़ा मेला लगा हुआ था दोस्तों भी हम एक और पंडाल के पास पहुंच के और देखें यहां पर चंद्रियान का बनाया गया है बहुत ही किरियेटिव पंडाल है यहां पर देखें फिरित्वी और चारो तरब रोकेट बनाया हुआ है और दोस्तों पंडाल के अंदर भी बहुत सारा चंद्रियान का पार्ट बनाया हुआ है तो चलिए मैं आप लोगों को एक एकर के सारा पार्ट दिखाता हूँ कर दोस्तों पंडाल के सारा चंद्रियान का पार्ट बनाया हुआ है दोस्तों भी हम पंडाल के अंदर गुज गए है तो चलिए आप लोगों को यहां का मूर्ति दिखाते हैं दोस्तों भी मैं आ गया हूँ एक और पंडाल के पास तो यहां का पंडाल आप लोगों को कैसा लग रहा है कमेंड करके जरू बताएं और अभी तक आप लोगोंने जित्ता भी पंडाल देखा होगा और मूर्ति देखा होगा उन सभी में से सबसे खुबसूरत मूर्ति यहीं का बना हुआ है तो चलिए मैं आप लोगों को यहां का मूर्ति दिखाता हूँ सभी जगों से सबसे खुबसूरत मूर्ति यहीं का है तो चलिए और आप लोगों को सबसे अच्छा मूर्ति कहां का लगा कमेंड करके मुझे जरूर बताएं और यहां का लगा की नहीं यह भी मुझे जरूर अब बताईएगा दोस्तों अब हम आ गए राची का अखरी पंडाल इसके बाद हम घर जाएंगे तो चलिए यहां का पंडाल आप लोगों को दिखाते हैं और अभी बहुत जादा रात हो गया बारा बच गया यहीं पर तो घर जाते जाते हमको लगता है एक दो बच जाएगा तो चलिए यहां का पंडाल देखिए और मूरती देखिए और कमेंट करके बताईए कि आपको कैसा लगा यहां का भी मूरती दोस्तों मेरा आची से घर आ